राधे राधे एवरीवन। तो आज के इस वीडियो में हम जिनका Portfolio Review करेंगे तो ये एक स्टूडेंट है, 25 साल इनका एज है। इन्वेस्टमेंट इन्होंने स्टार्ट किया फेब 2023 से, यानी कि एक साल से स्टॉक मार्केट में निवेश कर रहे हैं। अपने Portfolio को 20-25 साल होल्ड करने का प्लानिंग है। 5000 का मंथली एसआईपी करेंगे, 1000 का मंथली एसआईपी ऑलरेडी कर भी रहे एक्सिस स्मॉल कैप फंड में। एंड जनवरी 2024 से इन्होंने एसआईपी स्टार्ट किया स्मॉल कैप फंड में। तो सबसे पहली बात आपको याद रखना है कि आपने स्मॉल कैप के पीक में निवेश करना स्टार्ट किया, ठीक है। अभी पीक में निवेश करना स्टार्ट किया, बहुत अच्छी बात है, बट इसको काफ़ी लंबा कंटिन्यू करना पड़ेगा, क्योंकि एक्चुअली में जो आइडियल टाइम होता है या सबसे अच्छा टाइम होता है स्मॉल कैप फंड्स में एसआईपी स्टार्ट करने का, वो टाइम होता है जब कोई खरीदना नहीं चाहे या एकदम अंडर परफॉर्मेंस देखने को मिले स्मॉल कैप फंड्स का, वो सबसे अच्छा टाइम होता है किसी म्यूचुअल फंड को स्टार्ट करने का, स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड को, क्योंकि आपने एकदम पीक के आसपास या हाई के आसपास लगाए तो आपको काफ़ी लंबा होल्ड एंड कंटिन्यू करना पड़ेगा। बाकी अगर आप एक्चुअली में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो एंड एक्चुअल में होल्ड कर सकते हो 10 साल, 15 साल, 20 साल, तो पैसा बन जाएगा। मेजॉरिटी जो फंड्स है वो इंडेक्स को बीट कर देते। फॉर एग्जांपल ये जो एक्सिस का स्मॉल कैप है, इसका इंडेक्स कौन होगा? तो इसका बेंचमार्क इंडेक्स होगा स्मॉल कैप 250, निफ्टी स्मॉल कैप 250। तो मेजॉरिटी जो इंडेक्स या पे फंड्स है वो इंडेक्स को बीट कर देते, तो I hope कि ये भी बीट कर देगा इंडेक्स के रिटर्न को। स्टिल इनके पास 30,000 का कैश है, तो ये पूछना चाह रहे हैं दैट कौन से कंपनी में डाले, क्या कोई नया कंपनी खरीदे, एशियन पेंट, फाइन ऑर्गेनिक, डीमार्ट, या जो एग्जिस्टिंग Stocks है वहाँ पे ही एवरेज करे। तो चलिए देख लेते हैं कि कैसा इनका Portfolio है, कैसे Portfolio को बेटर और बनाया जा सकता है। तो इन्होंने टोटल इन्वेस्टमेंट किया है 1.4 लाख का। करेंटली Portfolio का साइज 1.75 लाख का बन चुका है। 31,000 का प्रॉफिट हो रहा है, यानी कि 21-22% का प्रॉफिट हो रहा है। इनके Portfolio में टोटल 4 स्टॉक है। तो क्योंकि इनके Portfolio में नंबर ऑफ स्टॉक काफ़ी कंट्रोल में है, बहुत ज़्यादा नहीं है, तो हम कोशिश करेंगे थोड़ा विस्तार में बात करें कि ये कंपनीज कैसे है एंड क्या ये सही है या इन्वेस्टमेंट को होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते या बेच के दूसरे कंपनी में जा सकते, ठीक है। एंड अगेन पूरा जो वीडियो है या पूरा जो एनालिसिस है उसको एक ढांचे के अंदर हम फिट करने की कोशिश करेंगे, एक फ्रेमवर्क जो हम फॉलो करते हैं गार्प Investing का, या जहाँ पे डबल ट्रिपल इंजन काम करने का पॉसिबिलिटी ज़्यादा होता है, तो वो फ्रेमवर्क के थ्रू इस वीडियो में हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। हम डबल इंजन के ऊपर डिस्कस क्यों करते? डबल इंजन का मतलब ये होता है कि आपका बिजनेस होता है, आपका जो सेल्स है वो ग्रो करना चाहिए, पहला इंजन, मेन स्ट्रॉन्ग इंजन, ठीक है। एंड उसके बाद अगर कुछ एक्स्ट्रा और इंजन आप जोड़ देंगे तो रिटर्न जल्दी बनता है, ज़्यादा बनता है, प्रॉफिट ज़्यादा तेज़ी से ग्रो करता है। तो पहला तो इंजन हो जाता है आपका सेल्स ग्रोथ। सेकेंड इंजन आपका हो जाता है आपका मार्जिन एक्सपांशन। आज अगर 100 रुपये के ऊपर आप 10% का प्रॉफिट मार्जिन बना रहे हो, अगर आगे जाके आप 100 रुपये के ऊपर 12 रुपये का प्रॉफिट मार्जिन बना सकते हो या 12% का बना सकते हो, तो इससे आपका मार्जिन बढ़ रहा है, आपका प्रॉफिट बढ़ेगा। एंड जो थर्ड इंजन होता है वो है पीई एक्सपांशन। आज अगर 20 का पी मिल रहा है आपके कंपनी को एंड आगे जाके अगर 30 का पी मिल जाए तो 50% का रिटर्न तो आप पीई रिरेटिंग के चलते ही बना लेंगे, राइट। 20 का पी वाला जो स्टॉक है वो अगर 30 पे चला जाए।
तो ट्रिपल इंजन को काम पे लगाएंगे तो पैसा जल्दी या ज़्यादा बनने का पॉसिबिलिटी ज़्यादा हो जाता है। तो पहला कंपनी इनके पास है बजाज फाइनेंस, 85,000 का इन्वेस्टमेंट है एंड छः साढ़े छः परसेंट का प्रॉफिट इनको हो रहा है। तो चलिए बजाज फाइनेंस के ऊपर थोड़ा बात करते हैं। बजाज फाइनेंस से पहले तो पास्ट का ट्रैक रिकॉर्ड बहुत ही बढ़िया, फ्रेंचाइजी बहुत स्ट्रॉन्ग है एंड मैनेजमेंट टॉप क्लास है बजाज फाइनेंस में। तो 4 लाख करोड़ का मार्केट कैप यानी कि लार्ज कैप कंपनी। सबसे पहला क्वेश्चन, क्या लार्ज कैप कंपनीज हमको ज़्यादा पैसा बना करके दे सकते? आंसर है कि अगर कंपनी में ग्रोथ आएगा तो पैसा बनेगा, सिंपल, ठीक है। बहुत सारे लोग कहेंगे कि अरे हाथी साइज कंपनी बन चुका है, मोटा हाथी चलेगा नहीं, चल भी नहीं रहा है एक्चुअली में लास्ट 3 साल से। बट आप यूएस में जाके देखिए तो वहाँ पे जो बड़े लार्ज कैप कंपनीज है, चाहे वो फेसबुक हो या मेटा हो या सॉरी मेटा फेसबुक तो एक ही हो गया, देन अमेजॉन हो, टेस्ला हो, तो इन कंपनीज ने बहुत ही अच्छे रिटर्न्स बना करके दी है अपने शेयर होल्डर को। लार्ज ह्यूज साइज कंपनीज है बट बहुत अच्छा रिटर्न बना करके दिया। तो ये मैटर नहीं करता कि लार्ज कैप या स्मॉल कैप है, अगर कंपनी ग्रो करेगा तो पैसा बनेगा। तो चलिए ढूंढते हैं कि कंपनी क्या ग्रो कर रहा है। तो कंपनी का सेल्स ग्रोथ लास्ट क्वार्टर 31%, प्रॉफिट ग्रोथ 22% का था। तो आंसर है येस, कंपनी तो ग्रो कर रहा है, बिजनेस तो ग्रो कर रहा है। अभी थर्ड क्वेश्चन, ठीक है, एक इंजन तो काम कर रहा है यानी कि बिजनेस यानी कि सेल्स ग्रोथ। सेकंड या डबल इंजन क्या काम करेगा? आज के दिन कंपनी का प्राइस टू बुक देखेंगे तो 6.6 टाइम्स पे आ चुका है, पहले के मुकाबले कम है, पहले 11 टाइम्स या 12 टाइम्स भी एक टाइम पे मिल रखा है, बट अभी 6.6 टाइम पे आ चुका है। स्टिल बाकी एनबीएफसी कंपनियों से थोड़ा महंगा ज़रूर है। चोलामंडलम की बात करें तो 5.5 टाइम्स है एंड uh, अगर आप अदर एनबीएफसी कंपनी या बैंक्स की भी बात करेंगे तो इससे कम ही वैल्यूएशन उनको मिलता है। तो अभी डबल इंजन कब काम करेगा? अगर आपको लगे नहीं आगे जाके तो कंपनी का जो वैल्यूएशन है और बढ़ेगा, इसको 7 times, 8 times, 9 times price to book मिलेगा, तो डबल इंजन काम करेगा, ज़्यादा पैसा बनेगा। उसका पॉसिबिलिटी एज ऑफ नाउ मैं नहीं सोच रहा हूँ या एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी महंगा वैल्यूएशन है, 6.6 टाइम्स प्राइस टू बुक कम नहीं होता है, ठीक है। तो इसको हम अज्यूम इस टाइम में नहीं कर रहे, पीई रेटिंग वाला चीज़, मार्जिन एक्सपांशन भी हम इस टाइम में अज्यूम नहीं कर रहे। तो दो इंजन नहीं, यहाँ पे सिंगल इंजन काम करेगा, बट सिंगल इंजन जो काम कर रहा है वो काफ़ी अच्छी तरीके से काम कर रहा है। सेल्स को 31%, वो भी इतने लार्ज बेस के ऊपर कम नहीं है। तो सिंगल इंजन इसका बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो वो काफ़ी अच्छी तरीके से काम कर रहा है। तो आई थिंक कि बजाज फाइनेंस को होल्ड एंड कंटिन्यू आप कर सकते हो। तो ऐसे ढांचे के अंदर आप डालने की कोशिश करें कंपनीज को, अगर आपको इंटरेस्टिंग लगे, अट्रैक्टिव लगे तो आप बाई करने के बारे में सोच सकते हो। Then I R E D A investment छोटा, प्रॉफिट नहीं हो रहा है, 4% का लॉस हो रहा है। अभी I R E D A अगर सच बताओ तो मैंने कंपनी को उतना अंदर से पढ़ा नहीं है। तो ट्विटर के ऊपर आपको एक हैंडल मिल जाएगा यहाँ पे साहिल शर्मा करके, तो उन्होंने आई थिंक निवेश किया था I R E D A में। तो कभी अगर उनका कुछ अपडेट आता है या कुछ रीज़न वो डिस्कस करते कि क्यों निवेश किया, वो आप पढ़ सकते हो। आपका कन्विक्शन बिल्ड होना चाहिए। अदरवाइज अगर आपने सब ये देख के निवेश किया अरे पास्ट में या लिस्टिंग के बाद तो बहुत जल्दी बहुत बड़ा पैसा बना करके दिया, वो कभी भी इन्वेस्टमेंट करने के पीछे का रीज़न नहीं होना चाहिए, क्योंकि स्टॉक भागा भी था, अभी भागने के चक्कर में एंड रैली देख के बहुत सारे लोगों ने पीक पे भी पोजीशन बिल्ड किया, किसी ने 200 पे शेयर खरीदा, किसी ने 180 पे खरीदा, आज स्टॉक कहाँ पर है? आज स्टॉक 132 के लेवल पे आपको मिलेगा। तो उन्होंने तो काफ़ी अच्छा खासा लॉस अपना करवा लिया, जिन्होंने सिर्फ रैली देख के निवेश किया। अभी जिन्होंने बिजनेस देख के निवेश किया होगा या फ्यूचर सोच के या थोड़ा एक्सपेक्ट करके उन्होंने प्रोबेबिलिटी के ऊपर निवेश किया, तो वो लोग तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है, वो तो लॉन्ग टर्म के होल्ड करने के बारे में सोच रहा है स्टॉक को। तो अगर आप बुलिश हो, अगर अपने बिजनेस को पढ़ा है तो होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। Price to book as of now इसका अपडेट हुआ नहीं है। एंड एक मैनेजमेंट का इंटरव्यू मैंने दिखाया था I R E D A का, एंड वहाँ पे मैनेजमेंट खुद आई थिंक 10 या 15% का ही ग्रोथ अज्यूम कर रहे थे। तो आपको आई थिंक बहुत ज़्यादा एग्रेसिव अजम्पशन नहीं रखना चाहिए। हाँ, सेक्टर बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे सेक्टर में काम करता है। एंड कल मोदी जी का जो यहाँ पे भाषण था तो वहाँ पे भी मोदी जी ने बहुत फोकस किया रिन्यूएबल्स के ऊपर, सेमीकंडक्टर ऐसे टाइप की इंडस्ट्री के ऊपर। तो मे बी इंडस्ट्री अच्छा करे for next five year, but company कितना ग्रो करेगा वो तो आगे ही पता चलेगा। बट लास्ट क्वार्टर का नंबर इस कंपनी का I R F C या आप कह सकते हो कि और भी जो अदर कंपनीज है उनसे काफ़ी बेटर आया। तो कंपनी ने अच्छा नंबर पोस्ट किया, जब तक अच्छा नंबर रहे तो आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। एंड एक कन्विक्शन बिल्ड करने की कोशिश करें कि आपने निवेश क्यों किया, रीज़न होना चाहिए। एंड कंपनी में एंटीथीसिस पॉइंट क्या है, थीसिस पॉइंट क्या है, वो भी पता होना चाहिए कि खराब चीज़ क्या हो सकता है या अच्छा चीज़ क्या हो सकता है। तो नेक्स्ट है के पी I T take, बीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, चार परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। तो के पी I T का स्टॉक रिसेंट टाइम में काफ़ी गिर रहा है। हमने रिसेंटली कवर भी किया था, एक शॉर्ट टर्म ट्रेड यहाँ पे बन रहा है एंड टेक्निकली एक शॉर्ट टर्म ट्रेड का अपॉर्चुनिटी दिख रहा है, बट क्या लॉन्ग टर्म के लिए हम निवेश कर सकते हैं इस टाइम में? शॉर्ट टर्म को थोड़ा साइड करते। तो आज थर्टी सेवन थाउजेंड करोड़ मार्केट कैप, सत्तर का पीई रेशो। अभी कंपनी का जो मैनेजमेंट है उन्होंने ग्रोथ गाइडेंस तो काफ़ी अच्छा दिया था एंड ऐसे टाइम पे भी कंपनी ने बहुत अच्छा ग्रोथ दिखाया जब मेजॉरिटी कंपनी लुढ़क रहे थे या अच्छा नंबर पोस्ट नहीं कर रहे थे। लास्ट क्वार्टर में भी कंपनी ने बहुत ही बढ़िया नंबर पोस्ट किया। तो आई थिंक कि जब तक अच्छा नंबर रहे तो आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। बजाज फाइनेंस जैसा इस कंपनी का भी जो सिंगल इंजन है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो इनका जो मेन सेल्स ग्रोथ है बहुत बढ़िया तरीके से ग्रो कर रहा है। बट एक और चीज़, क्या डबल इंजन काम करने का पॉसिबिलिटी है इधर पे? अगर आप देखेंगे ना तो एक टाइम पे के पी I T का पी रेशियो ग्यारह पे था या दस पे था, ठीक है। दस का पीई वाला कंपनी आज सत्तर पे आ चुका है, सेवेंटी पे। तो सेवन एक्स जो स्टॉक हुआ वो तो पीई रीरेटिंग के चलते ही हुआ कि पी रेशियो दस से सत्तर पे आ गया तो सात गुना तो स्टॉक उसी के चलते हो गया। बाकी कंपनी का जो बिजनेस है, अर्निंग है, वो भी ग्रो हुआ है, बट मेजोरली कंट्रीब्यूशन जो इधर से ही आए हैं, पीई रीरेटिंग के थ्रू आए हैं। अभी जैसे कि अगर आप देखेंगे तो इधर पे फॉर एग्जांपल देख लेते अक्टूबर 2022, इधर पे जो पी रेशियो था वो 61 पे था एंड तब से कितना रिटर्न दिया कंपनी ने अक्टूबर 2022 से थोड़ा देख लेते तो अक्टूबर 2022 इधर पे, तो वहाँ से भी अगर देखेंगे तो स्टॉक तो डबल हो चुका है, यानी कि कंपनी का जो अर्निंग है, ईपीएस है, वहाँ पे बहुत ही बढ़िया ग्रोथ देखने को मिला। वही सिंगल इंजन है, वहाँ पे ग्रोथ बहुत बढ़िया है। तो इधर पे अभी पीई तो ऑलरेडी काफ़ी हाई है, सत्तर के आसपास पीई है, बट ग्रोथ जो दिखा रहा है वो भी एक्सेप्शनल टाइप ग्रोथ कंपनी दिखा रहा है। ईवी के थ्रू काफ़ी फायदा मिलेगा। तो आई थिंक निवेश किया है तो आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो एंड बिजनेस को ट्रैक कीजिए एंड मैनेजमेंट को भी ट्रैक कीजिए कि कितना ग्रोथ वो लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं। बाकी नंबर तो बहुत अच्छा आ रहा है, जब तक नंबर रहे तब तक होल्ड करें, किसी कंपनी के साथ इमोशनली कनेक्ट होने की जरूरत नहीं है।
Then V B L thirty two thousand investment seventy seven percent का प्रॉफिट। अब इसके बारे में क्या ही बताएं, वी बी एल बहुत अच्छा कंपनी, काफ़ी एक्सपांशन कर रहा है इस टाइम पे। समर का सीजन आ चुका है तो वी बी एल को उससे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, जो आगे के नंबर्स में हमको दिखाई पड़ेगा। हमको क्यू वन के नंबर में देखने को मिलेगा, जून क्वार्टर का नंबर में भी काफ़ी अच्छा आए। तो वी बी एल अच्छा कंपनी है, होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। बट क्या वी बी एल में भी डबल इंजन काम करेगा? मुझे पॉसिबिलिटी थोड़ा कम लगता है, क्योंकि पहले इसका 55 या 60 का पी हुआ करता था जब हमने भी निवेश किया था तो पी काफ़ी कम था। आज पी रेशियो इसका 90 के आसपास जा चुका है, तो पी इसका भी काफ़ी हाई हो चुका है। तो इधर पे भी सिंगल इंजन काम करेगा। बट अच्छी बात यह है कि आपने जो भी कंपनी रखा है इधर पे सिंगल इंजन काम करे, बट सिंगल इंजन बहुत स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, ज़बरदस्त वाला सिंगल इंजन है इनका। तो इस वजह से इनके सिंगल इंजन ही बहुत स्ट्रॉन्ग है एंड अच्छा ग्रोथ ला रहा है, आगे भी लाएगा आई होप. तो होल्ड एंड कंटिन्यू किया जा सकता है। बाकी जो कंपनीज के बारे में आपने बात किया कि आपको ऐड करना, थोड़ा कैश आपके पास है, तो वहाँ पे भी सेम ढांचा या फ्रेमवर्क आप लगाने की कोशिश करें कि कितना इंजन काम करेगा। जितना ज़्यादा इंजन काम करने का पॉसिबिलिटी उतना ज़्यादा पैसा बनने का पॉसिबिलिटी। तो आप ढूंढिए कि ऐसा कौन सा कंपनी है जहाँ पे ग्रोथ अच्छा आ रहा है बिजनेस का या आएगा, मार्जिन भी थोड़ा एक्सपांड कर सकता है, पीई भी अभी रीजनेबल है, वो थोड़ा एक्सपांड कर सकता है। मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। हमने एक स्मॉल कैप कंपनी के ऊपर वीडियो बनाया था जो मेरे को थोड़ा अच्छा लगा, हमने रिसेंटली लाइव Portfolio में ऐड भी किया है एंड वो है गुड लक इंडिया। वो आप कंपनी को पढ़ सकते हो, स्टडी कर सकते हो। मैं थंबनेल के ऊपर कंपनी का नाम दे दूंगा, main channel guide to investing channel पर आपको वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। आप वीडियो जाके देख भी सकते हो, अगर नहीं मिलता तो कमेंट कर सकते हो, मैं कमेंट का रिप्लाई दे दूंगा। एंड वो आप ऐसे टाइप के कंपनी को पढ़ सकते हो, ठीक है। एंड बाकी कोई रिकमेंडेशन नहीं है कि इस कंपनी को बाई करना ही चाहिए। अगर आपको रिस्क नहीं लेना है तो आई थिंक आप बैंकिंग स्पेस में भी कुछ नाम देख सकते हो, like H D F C bank या आई सी आई सी आई बैंक, क्योंकि अगर आप देखेंगे ना तो जब स्टॉक नहीं चलता है तो लोग बेयरिश हो जाते हैं, लोगों को खरीदना ही नहीं है वो कंपनी का स्टॉक। बट वही स्टॉक जब चलना स्टार्ट कर देगा, क्योंकि आईटीसी को 2020 में कोई नहीं खरीदना चाह रहा था, जैसे चल पड़ा स्टॉक तो सब लोगों ने आईटीसी आईटीसी बोलना स्टार्ट कर दिया। सिमिलरली आज एचडीएफसी बैंक को कोई खरीदना नहीं चाहता, बट स्टॉक अगर चल पड़े तो बहुत सारे लोग इंटरेस्टेड हो जाएंगे, फिर से खरीदना चाहेंगे। एंड वैल्यू इन्वेस्टर अगर आपको देखना है या किसी को फॉलो करना है तो पराग पारिख को आप देख सकते हो। लोगों ने आईटीसी में निवेश किया था 2020 में, सबसे ज़्यादा एलोकेशन आईटीसी में दे दिया था, आईटीसी ने बहुत बढ़िया परफॉर्म किया। जब कोई खरीदना नहीं चाहते वो लोग खरीदते। एंड अभी अगर देखेंगे तो एचडीएफसी बैंक में उनका सबसे ज़्यादा एलोकेशन है, ठीक है। तो वो वैल्यू Investing को फॉलो करते, अभी देखते कि एचडीएफसी बैंक कितना रिटर्न दे पाता है आगे जाकर। तो अगर आपको रिस्क नहीं लेना है तो लार्ज कैप है, अगर रिस्क थोड़ा ज़्यादा ले सकते हो तो मिड कैप कंपनीज के ऊपर फोकस कर सकते हो, अगर और रिस्क ले सकते हो तो आप स्मॉल कैप कंपनीज को देख सकते हो, बट विजन थोड़ा लंबा होना चाहिए। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो। बाकी आपके हिसाब से इन, ये अपने Portfolio में क्या कुछ चेंजेस कर सकते हैं आप इनको नीचे कमेंट करके बता सकते हो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हो। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में Upstox का लिंक आपको मिल जाएगा, चाहो तो उसके थ्रू आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो एंड हमारा प्राइवेट लर्निंग ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो फॉर लाइफ टाइम, जहाँ पे आपको कोई कॉल और टिप नहीं मिलेगा। मेरे जो खुद के ट्रेड्स होंगे शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म, तो वो मैं आपके साथ शेयर करता जाऊँगा फॉर लाइफ टाइम। प्लस आपको डेली बेसिस पे बहुत सारे लर्निंग कंटेंट मिलेंगे जिसके थ्रू हर दिन आप एक बेटर इन्वेस्टर बनते चलेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते अगले वीडियो में, बाय बाय।